नमस्कार भाईयों पटना रिलवे जंक्सन आपको याद है आज से कुछ दिन पहले पटना रिलवे जंक्सन में क्या हुआ था आप लोग भाली बाती जान रहे होंगे जो खुले आम जिस पे अड़टाइजमेंट वाला चीज दिखाना चाहिए जिस टीवी पे उस टीवी प दरसल पटना में ये टीवी पे चला था और देलही मेट्रो में ये लोग लाइब देख लिए इस लड़की को देखिए ये देलही मेट्रो में सफर कर रही थी कुछ ऐसा कपड़ा पहन के जिसमें उर्फी जावे जो बॉलीवड वाली हिरोईन नहीं है जो बीना कपड़ो की रहती है और एकदम थोड़ा थोड़ा कपड़ा पहनती है उसकी बेहन टाइप दिख रही थी कहाए कि ये भी जो मोहतरमा है ना उभी बीना कपड़े की है और कपड़ा है भी तो इतना कम है इतना कम है पोड़ी की 90% चीजें दिख रही है धाका हुआ सिर्फ और सिर्फ दासी परसेंट है इसको देख लोग अगुसा चौथे आसमान पे है क्योंकि इस सोसल मीडिय पर देखने को मिल रहा है कि इस पर बियानवाजी हो रही है और जहां भी न्यूज वाले इसके बारे में पूछा ताची कर रहे हैं वहां लोग ऐसा भड़ाक जा रहे हैं कि हमारे महौल को इस तरीके से बना दिया गया है अचकल कोई भी कुछ भी पहन के आ जा रहा है ले इसको बताईए कैसा फील होगा इतना छोटा छोटा कपड़ा देखके गुस्सा का बजा यही है लेकिन ये सब चीज हमारे समाज को कितना गंदा और दुसित बनाता है ये कभी सोच के देखिएगा किसी एक के ऐसे पहनावे से हमारे समाज में उस चीज का कितना असर चड़ा हुआ है कि लोग कैसे बरदास करने भाई कि हम अपने फैमली के साथ आये हैं और इस लड़की को देखिए बेहया को देखिए कि इसको थोड़ा सा भी सर्म नहीं है हम भी मानते हैं कि हमारा एंडिया बहुत मॉडरन हो गया है लेकिन इतना भी मॉडरन नहीं होना चाहिए जिसमें कपड़े का कोई लिहाज ही नहीं हो कि आखिर कहां तक पहनना चाहिए और कहां तक नहीं पहनना चाहिए बाकी यह वीडियो देखके यह मत समझेगा कि बलर में दिखाये जा रहा है तो कुछ है ही नहीं अगर आपको देखना है तो देली मेट्रो वाइरल वीडियो ऐसे करके यूटूब पे डालिएगा तो आपके सामने बिना ब्लर का वीडियो आ जाएगा आप बिल्कूल जाके यूटूब पे भी चेक कर सकते हैं बाकी नमस्कार पर नाम जै मगत जै बिहार